नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका GYAN SAGAR संस्थान के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं सत्या सर आप सभी का स्वागत करता हूं हमारी यूट्यूब की क्लासेस में। स्टूडेंट्स, हमारी जो पेट के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए या जो अदर एग्जाम्स उनको ध्यान में रखते हुए जो एमसीक्यू सीरीज चल रही है, उसमें आज हम लोग ज्योग्राफी की सेकंड क्लास के साथ में हैं और इसमें हम लोग बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। इसके पहले हमारी आपकी जो ज्योग्राफी की रिवर सिस्टम की क्लास हुई थी उसको हम लोगों ने पढ़ा हुआ था। आ, आप जो प्ले लिस्ट होगी आप उसमें जाके देख सकते हैं, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका आपका लिंक दे दिया जाएगा। ठीक है, चलिए चालू करते हैं क्लास को और बिना किसी देरी के अच्छे से पढ़ते हैं। यहाँ पर हमारा आपका पहला क्वेश्चन है, कश्मीर को शेष भारत से जोड़ने वाला दर्रा है। दर्रे की बात होती है तो दर्रे मतलब पहाड़ी रास्ते, पासेस इनको इंग्लिश से बोलते हैं। ये जो पास होते हैं पहाड़ों पे रास्ते होंगे। अगर हमसे पासेस पूछे जाएं तो हमें मेनली कुछ स्टेट्स देखने होते हैं। जैसे यहाँ पर अभी आपका जिक्र किसका हो रहा है, कश्मीर का हो रहा है, तो मैं अभी आपको बताऊंगा किसके बारे में, कश्मीर के बारे में। तो यहाँ पर आपको कश्मीर को शेष भारत से जोड़ने वाला दर्रा है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको याद रखना है क्या, जो बाबू का पीर। एक ट्रिक आपको याद रख लेनी है कि जो जम्मू कश्मीर के लिए कार्य करती है, जो बाबू का पीर। जो से ही होता है हमारा आपका कौन सा, जोजिला दर्रा, जोजिला पास, ठीक है। ये आपका बुर्जिला, ये बनिहाल, यहाँ पर आपका काराकोरम और ये आपका पीर पंजाल। ये पांच दर्रे होते हैं जो मेनली हमें पढ़ने कहाँ पे, जम्मू कश्मीर में, जोजिला, बनिहाल, बुर्जिला और कौन सा, काराकोरम। अभी यहाँ पर पूछा जा रहा है कश्मीर को शेष भारत से जोड़ने वाला दर्रा है। अगर कश्मीर को शेष भारत से जोड़ने वाला दर्रा होता है कौन सा होता है, बनिहाल। यहाँ पर नीचे का भाग आपका किसका होता है, जम्मू का होता है। ऊपर आपका पड़ता है आपका कश्मीर पड़ता है। अगर जम्मू कश्मीर के फिजिकल स्ट्रक्चर को देखें, मैपिंग को देखें, तो यहाँ पर कुछ इस हिसाब से आपका क्या है, ये जम्मू कश्मीर का रीजन। इधर आपका लद्दाख का रीजन पड़ जाता है और ये गिलगित बाल्टिस्तान का इलाका जो पीओके के अंडर में आता है। यहाँ पर जम्मू, यहाँ से कश्मीर, इनको जोड़ने वाला यहाँ पर एक दर्रा है, पास है, वो कौन सा है, बनिहाल दर्रा। यहाँ पे आंसर क्या होगा, सी इसका आंसर होगा बनिहाल दर्रा होगा। और इसी बनिहाल दर्रे में एक सुरंग स्थित है, ये एग्जाम में पूछी जाती है और ये फेमस भी है। इस सुरंग का नाम क्या है, जवाहर सुरंग। तो क्वेश्चन यहाँ पर आपको दो तरीके से लैंग्वेज मिल सकता है कि जम्मू से कश्मीर को जोड़ने वाली सुरंग कौन सी है, तब आप बता सकते हैं कौन सी सुरंग होगी, जवाहर सुरंग होगी। अगर दर्रा पूछेंगे तो कौन बताइएगा, बनिहाल। बाकी आपके पांच दर्रे जो कहाँ के हैं, जम्मू कश्मीर के, जो बाबू के पीर शॉर्टकट से याद करिएगा, जोजिला, बनिहाल, बुर्जिला, काराकोरम और पीर पंजाल, ये पांच दर्रे हैं। ठीक है, आगे देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। हिमालय पर्वत का निर्माण निम्नलिखित में से किस क्रिया के परिणाम स्वरूप हुआ है? ठीक है, अगर पूछे हिमालय बना कैसे है, हिमालय के बनने के रीजंस क्या हैं, ऑप्शन में देखा जाए तो महासागर के प्लेटों के अभिसरण के द्वारा, ऑप्शन दे रहा है आपका ऑप्शन नंबर ए है महासागर के प्लेटों के अभिसरण के द्वारा, सेकंड है महाद्वीपीय प्लेटों के अभिसरण द्वारा, महाद्वीपीय महासागर प्लेटों के अभिसरण द्वारा या महाद्वीपीय द्वीपीय चाप के अभिसरण द्वारा। देखिएगा यहाँ पर क्या हुआ कि अगर पूछा जाए आपसे ये हिमालय बना कैसे, हिमालय के बनने के पीछे आपसे रीजन पूछे जा रहे हैं। हिमालय के लिए आपको एक छोटी सी बात ध्यान में रखनी है दिमाग में, हिमालय बनता कैसे है। यहाँ पर एक ये आपकी रहती है इस प्रकार से, ये आपकी ये अफ्रीकन प्लेट रही, इस अफ्रीकन प्लेट के ऊपर यहाँ पर आपकी कौन सी यूरेशियन प्लेट है। तो ये जो यूरेशियन प्लेट थी, इस यूरेशियन प्लेट में क्या हुआ कि यहाँ से अफ्रीकन प्लेट से एक टुकड़ा टूटा और ये जो टुकड़ा टूटा टूटकर अलग हुआ, ये क्या कहलाया आपका इंडियन प्लेट का टुकड़ा। और ये इंडियन प्लेट का ही टुकड़ा जाकर किससे जुड़ गया है, यूरेशियन प्लेट से जुड़ गया है। और जहां पर ये टुकड़ा आपका टूटा और उसके बाद में क्या हुआ कि जब जुड़ा तो वहां पर क्या बन गया, यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट के बीच में एक पर्वत बन गया, एक माउंटेन रेंज बन गई, जिसका नाम क्या है आपका हिमालय। यह विश्व की सबसे ऊंची आपकी माउंटेन रेंज है हिमालय। तो अगर यहाँ पे बात हो रही है किसकी, हिमालय की, तो हिमालय कैसे बनता है? हिमालय बनता है अफ्रीकन प्लेट से इंडियन प्लेट के टूटने पर, उसके बाद में इंडियन प्लेट के यूरेशियन प्लेट से टकराने पर। तो यहाँ पर आपको दो प्लेटें मिल रही हैं, एक ये भारतीय महाद्वीप की प्लेट, उपमहाद्वीप की प्लेट, और ये हमारा आपका कौन सा यूरेशियन प्लेट यूरो। तो इन दोनों के टकराने से होगा। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या होगा यहाँ पर, तो अगर ये पूछे कि हिमालय का निर्माण कैसे हुआ है, तो यहाँ पर आप देख पाइएगा कि महाद्वीपीय प्लेटों के अपसरण के द्वारा किसका निर्माण हुआ है, हिमालय का निर्माण हुआ है। तो यहाँ पर क्या होगा, बी इसका सही आंसर होगा। ठीक, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन है, गारो और जयंतिया पहाड़ियां निम्नलिखित में से किसका भाग है? गारो, खासी और जयंतिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये आपकी जो पहाड़ियां हैं गारो, खासी और जयंतिया की पहाड़ियां, अगर इनकी बात होती है तो ये विश्व में सर्वाधिक वर्षा वाले स्थान जो मासिनराम और चेरापूंजी जो प्लेसेस हैं, जहां पर एवरेज रेनिंग 1200 सेंटीमीटर के अबव होती है, 1200 सेंटीमीटर से ज़्यादा होती है, उन पहाड़ियों वो वो प्लेसेस इन पहाड़ियों का ही हिस्सा है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है गारो, खासी और जयंतिया किस में पड़ते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि गारो, खासी और जयंतिया पहाड़ियाँ ये पड़ती हैं किस स्टेट में, ये पड़ती हैं मेघालय। कहाँ पड़ती हैं? मेघालय। तो मेघालय देखा जाए किसका भाग है, आप हिमालय का, दक्कन के पठार का, शिवालिक का या उत्तरी मैदान का। तो अगर इंडिया के फिजिकल स्ट्रक्चर को हम लोग देखें तो इंडिया के फिजिकल स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग क्या है, जो हिमालय है वो किसका आपका, ये जो पहाड़ियाँ किसका भाग है, ये अगर ऐसे आपका भारत है, ठीक है, मैप के थ्रू मैं बता रहा हूँ तो हो सकता है थोड़ा सा और बेटरली समझ में आ जाए।
ठीक है, देखिएगा यहाँ पर ये क्या पड़ता है, मेघालय पड़ता है। कभी भी मेघालय जो है आप उसको हिमालय का हिस्सा नहीं मानिएगा। पहली बात तो आप यही क्लियर कीजिएगा, यहाँ पर हिमालय का हिस्सा कतई नहीं है। हिमालय में ही एक रेंज पड़ती है जो निचली रेंज है आपका लघु हिमालय जो के नीचे जो पड़ती है उसको हम लोग बोलते हैं शिवालिक हिमालय। तो वो शिवालिक का भी हिस्सा नहीं है। शिवालिक हिमालय यहीं पर ऐसे समाप्त हो जाता है, नीचे नहीं आता है। होता क्या है, ये जो हमारा आपका क्या है कि आ, मेघालय पठार, ये मेघालय पठार या शिलांग पठार, ये एक्चुअल में क्या है, दक्कन प्लेट्यू का हिस्सा है। दक्कन का जो प्रायद्वीपीय पठार है, तो दक्कन के प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा क्या है हमारा आपका, ये मेघालय की पहाड़ियाँ। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या होगा, हमेशा मेघालय का जो पठार है या मेघालय की जो पहाड़ियाँ हैं या गारो खासी जयंतियाँ हैं या शिलांग पठार है, वो किसका पार्ट हो, पार्ट होते हैं, वो होते हैं दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठार का या दक्कन प्लेटू का। यहाँ पर क्या होगा, बी इसका सही आंसर होगा दक्कन का पठार। हिमालय नहीं होगा, शिवालिक नहीं होगा, उत्तरी मैदान का हिस्सा भी नहीं होगा। थर्ड का आपका आंसर क्या होगा, बी होगा। आगे देखते हैं, हिमालय की पर्वत श्रेणियों में जो सम्मिलित नहीं है, हिमालय में कौन कौन सी पर्वत श्रेणियाँ सम्मिलित नहीं है। यहाँ पे काराकोरस लिखा है, यहाँ पर होगा काराकोरम, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि कौन कौन से हैं जो हमारे आपके क्या हैं, हिमालय का हिस्सा नहीं है। काराकोरम, बृहद हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय। अगर बात की जाए किसकी, हिमालय की, तो हिमालय को हम मेनली आपके दो स्ट्रक्चर्स में अलग अलग बांट लेते हैं। हिमालय, हिमालय जो हमारा आपका दो मेन पार्ट में बटा हुआ है, एक आपका ट्रांस हिमालय और एक आपका महान हिमालय। ट्रांस हिमालय और महान हिमालय ये दो अलग अलग संरचनाएं हैं। अगर महान हिमालय की बात होती है तो इसमें आपका बृहद हिमालय मतलब ग्रेटर हिमालय, फिर मिडिल मध्य या लघु हिमालय, और इसी के एक रेंज होती है हमारी कौन सी, शिवालिक। ठीक है, ये सबसे निचली रेंज है। तो यहाँ पर इसके तीन पार्ट होते हैं, महान हिमालय के बृहद, मध्य और शिवालिक। मतलब जो मेन स्ट्रक्चर यानी जो प्लेटों के टकराने से, इंडियन प्लेट और यूरेशियन प्लेट के टकराने से जो तिब्बत के दक्षिण में जो संरचना बनी यानी जो हिमालय बना, वो आपका क्या है, आपका वृहद, मध्य और शिवालिक में बटा हुआ है। लेकिन हिमालय का एक ऐसा भाग था जो हिमालय के उत्तर में था, वो क्या था आपका, ट्रांस हिमालय का भाग था। ये जो ट्रांस हिमालय है, अगर इसकी बात करते हैं तो ये समझ लीजिएगा, ये ट्रांस हिमालय के बारे में अच्छी बात कि इसकी जो उत्पत्ति होगी, ट्रांस हिमालय की उत्पत्ति होगी, ये हिमालय से भी पहले है। ये याद रखने का अच्छा पॉइंट है कि इसकी उत्पत्ति कैसे होती है, हिमालय से भी पहले होती है। तो ऐसे केस में इस ट्रांस हिमालय में आपका कौन कौन सा होता है, काराकोरम, लद्दाख।
जास्कर और पीर पंजाल। ये चार रेंज जो होंगी किसका पार्ट होंगी? ये आपके ट्रांस हिमालय का पार्ट होंगी। तो ऐसे कंडीशन में यहाँ पे क्या होगा? ट्रांस हिमालय आपका हिमालय से पहले बनने वाला भाग, जिसकी आपकी चार अलग अलग श्रेणियां कौन सी हैं? काराकोरम, जास्कर, लद्दाख और पीर पंजाल। तो यहाँ पे पूछा हिमालय की पर्वत श्रेणियां जो सम्मिलित नहीं है। हिमालय के में देखिएगा बृहत हिमालय हो जाएगा, लघु हो जाएगा, शिवालिक हो जाएगा, कौन सम्मिलित नहीं होगा? काराकोरम, क्योंकि वो किसका भाग है? ट्रांस हिमालय का भाग है। यहाँ पर आप इसको इस तरीके से भी देख सकते हैं। ये आपका कौन सा था? ये आपका क्या था? ये हिमालय है। इस हिमालय के उत्तर में जो भी कोई पर्वत श्रृंखला है, इस हिमालय के उत्तर में जो भी कोई पर्वत श्रृंखला है, यहाँ पर ये वाली, ठीक है, जो लद्दाख और तिब्बत रीजन में फैली हुई है, यही क्या कहलाती है आपकी? ट्रांस हिमालय कहलाती है। तो यहाँ पर ट्रांस हिमालय में काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल चार रेंज है, बाकी सब आपके हिमालय का पार्ट है। ठीक, आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन है बुर्जिला दर्रा निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ठीक है, अभी हम लोगों ने पढ़ा है बुर्जिला दर्रा, तो यहाँ पर अभी हमने आपको जम्मू कश्मीर राज्य के बारे में बताया था। अगर हम लोग पहला क्वेश्चन देखें तो यहाँ पर क्या होगा, पहले क्वेश्चन में यहाँ पर क्या है, जो बाबू का पीर हमने एक शॉर्टकट बताया था, उसमें यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, बुर्जिला मिल रहा है। तो सीधी सी बात है, बुर्जिला दर्रा हमें किस राज्य में मिल गया है, बुर्जिला दर्रा हमें मिल गया किस राज्य में, जम्मू कश्मीर में। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा, सी इसका सही आंसर होगा। आगे देखिएगा सह्याद्री, ठीक है, सह्याद्री नहीं है, क्या है ये, सह्याद्री पहाड़ियां हैं। सह्याद्री निम्नलिखित में से किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? सह्याद्री निम्नलिखित में से किस प्रकार के पर्वत उदाहरण है? यहाँ पर ये भ्रंशोत है, ठीक है, थोड़ी सी टाइपिंग एरर है यहाँ पर इस क्वेश्चन में, भ्रंशोत है, वलित है, अवशिष्ट है या ज्वालामुखी। सह्याद्री का मतलब क्या होता है, भारत में, भारत के दक्षिणी भाग में यहाँ पर ये जो आपके ताप्ती नदी के मुहाने से कन्याकुमारी तक की पहाड़ियाँ हैं, इनको सह्याद्री पहाड़ियाँ कहा जाता है। ये सह्याद्री पहाड़ियाँ कोई वास्तविक पर्वत नहीं है। इनको हम लोग पहला तो एक चीज़ और देख लीजिएगा, सह्याद्री पहाड़ियाँ क्या कहलाती हैं, पश्चिमी घाट की पहाड़ियाँ कहलाती हैं। और ये पश्चिमी घाट की पहाड़ियाँ कोई वास्तविक पर्वत नहीं है। वास्तविक पर्वत मतलब प्लेटों के टकराने से या दबाव या वलन की क्रियाओं से बनने वाले। ये कैसे बनी है? ये अफ्रीकन प्लेट से इंडियन प्लेट के टूटने पे बनी है। तो अफ्रीकन प्लेट एक स्ट्रक्चर रही होगी और वो क्या हुई, जब टूटी तो उसके टूटने से जो इंडियन प्लेट के साइड एस मिले, खड़े किनारे मिले हैं, वही किसके रूप में जानी जाती हैं आपकी सह्याद्री या पश्चिमी घाट की पहाड़ियों के रूप में। तो यहाँ पे ये भ्रंशोत नहीं होगी, आपके भ्रंश, आपकी भ्रंशोत, सॉरी भ्रंशोत, वलित, अवशिष्ट, ज्वालामुखी। ज्वालामुखी होने का सवाल नहीं है, अवशिष्ट भी नहीं होगी, वलित तो आपके दबाव वलन से बनी है। कैसी भ्रंशोत पहाड़ियाँ, भ्रंश पहाड़ियाँ हैं। ये भ्रंश माने क्या है, टूटी हुई कगार होते हैं, किनारे हैं आपके। यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा, भ्रंशोत होगा, छठे का ए राइट आंसर होगा। अगला देखिएगा छोटा नागपुर का पठार की सबसे ऊंची चोटी। छोटा नागपुर का पठार, यहाँ पर अगर ये भारत है तो भारत का ये वाला जो क्षेत्र होता है वो क्या कहलाता है, छोटा नागपुर का पठार। इसको बोलते हैं मिनरल हार्ट ऑफ इंडिया, मतलब भारतीय खनिज का हृदय स्थल। अच्छा क्वेश्चन है, ये जो छोटा नागपुर का पठार है इसके बारे में देख लीजिएगा। इस छोटा नागपुर के पठार को क्या बुलाया जाता है, इसको बुलाया जाता है मिनरल हार्ट ऑफ इंडिया, यानी भारतीय खनिज का हृदय स्थल, और इसी के साथ में इस छोटा नागपुर के पठार को बुलाया जाता है भारत का रूर प्रदेश। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हालाँकि ये हो सकता है कि आपसे एक बार ना भी पूछा जाए, लेकिन ये वाला जो क्वेश्चन है भारत का रूर प्रदेश, ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि जो मिनरल्स के मामले में, जैसे जर्मनी में एक रिवर बहती है रूर रिवर, उसकी जो वैली है वो मिनरल्स के मामले में बहुत रिच है। तो यहाँ पर जो छोटा नागपुर का पठार है इसकी कंपैरिजन किससे की जाती है? जर्मनी की उसी रूर वैली से की जाती है मिनरल्स के मामले में। इसलिए छोटा नागपुर का पठार भी क्या हो जाता है, भारत के लिए उतना ही महत्वपूर्ण हो जाता है। उसकी कंपेरिजन किससे की जाती है? जर्मनी के रूर प्रदेश से। इसलिए क्या कहलाता है? भारत का रूर प्रदेश और भारतीय खनिज का हृदय स्थल। भारत में जितने भी खनिज होते हैं मेनली आपके इसी रीजन में पाए जाते हैं। तो ये छोटा नागपुर का पठार का रीजन जो है ये आपका कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में है। कुछ भाग इसका झारखंड, उड़ी सॉरी कुछ भाग छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल, ठीक है। तो यहाँ पर आपका क्या होता है कि इन चार राज्यों में फैला हुआ है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपका महाबलेश्वर भारत के पश्चिमी घाट पर पड़ने वाली पहाड़ियाँ होंगी, ये भी नहीं होगा, ठीक है। पचमढ़ी एमपी में पड़ने वाली पहाड़ियाँ, ये भी नहीं होगा। बचा आपका धूपगढ़ और पारसनाथ। यहाँ पर आपका क्या होगा, जो पारसनाथ की पहाड़ियाँ होंगी ये क्या होंगी, इसकी छोटा नागपुर के पठार की सबसे ऊंची क्या होंगी, चोटी होंगी। सी इसका सही आंसर होगा। आगे देखिएगा तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत स्थल है, ठीक है। अगर पूछे तमिलनाडु राज्य का सबसे ऊंचा पर्वत, जो तमिलनाडु राज्य का यानी पश्चिमी घाट के सह्याद्री पहाड़ियों का, ये पश्चिमी घाट की सह्याद्री पहाड़ियां हैं। इन सह्याद्री पहाड़ियों में यहाँ पर ये नीचे पड़ता है आपका, इधर आपका केरल पड़ता है और इधर ही हमारा आपका यहाँ पर क्या पड़ता है, तमिलनाडु। तो तमिलनाडु का देखें तो दोद्दा बेटा, धूपगढ़, महेंद्रगिरी और बांसवाड़ा। बांसवाड़ा तो राजस्थान का जिला है, आपका ऐसे गलत हो जाएगा। अगर बात करते हैं किसकी, दोद्दा बेटा की या धूपगढ़, ये तो अभी हमने देखा है कि आपका ये मध्य भारत का है। महेंद्रगिरी कहाँ पड़ता है आपका, उड़ीसा में पड़ता है। बचा कौन सा आपका, दोद्दा बेटा। यहाँ पर क्या होगा, दोद्दा बेटा, ये हमारा इसका क्या होगा, आपका सही आंसर होगा, ठीक है। तो ये दक्षिण भारत में आपकी अन्ना जो नीलगिरी की पहाड़ियां हैं, उन नीलगिरी की पहाड़ियों की भी सबसे ऊंची चोटी कौन सी होती है, दोद्दा बेटा। ये भी याद रखिएगा, दोद्दा बेटा जो है ये किसकी है, ये नीलगिरी पहाड़ियों की भी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। तो नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी दोद्दा बेटा है और ये दोद्दा बेटा साउथ इंडिया का सेकंड हाईएस्ट, ठीक है, सेकंड हाईएस्ट अगर कोई पीक है वो कौन सी होती है, दोद्दा बेटा होती है। पहली होती है अन्नामलाई पहाड़ियों की अनाईमुड़ी, पहली है अनाईमुड़ी, सेकंड कौन सी होती है, दोद्दा बेटा। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, ये होगा दोद्दा बेटा। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी पूर्वांचल से संबंधित नहीं है। पूर्वांचल से मतलब जो पूर्वी भाग में होगा, यहाँ पर आपका महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ मैंने अभी बताया। देखो पश्चिमी घाट की बात करते हैं तो पश्चिमी घाट में यहाँ पर आपका महाराष्ट्र में पड़ती है महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ, बाकी अनाईमुड़ी, दोद्दा बेटा ये आपकी थोड़ा सा पूर्व की पोजीशन रखती है। यहाँ पर आपकी पूर्वांचल से संबंधित नहीं है। आंसर क्या होगा यहाँ पर आपका महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन यहाँ पर ये भी होता था, अगर इस प्रकार से भी हो सकता था, निम्नलिखित में कौन सी पर्वत श्रेणी पूर्वांचल संबंधित है, तो आप यहाँ पे महेंद्रगिरी कर सकते थे, उड़ीसा में पड़ती है। अगर बाकी अगर देखा जाए अनाईमुड़ी, दुद्दा बेटा, महाबलेश्वर, ये तीनों के तीनों भारत में वेस्टर्न घाट यानी इन सह्याद्री पहाड़ियों का क्या होती हैं, हिस्सा होती हैं। तो यहाँ पर आपका इस हिसाब से भी क्वेश्चन हो सकता था। आगे देखें निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियाँ पश्चिमी घाट से संबंधित नहीं है। अब यहाँ पे क्या है, पश्चिमी घाट से संबंधित नहीं है। अभी था पूर्वांचल से संबंधित नहीं है, अब यहाँ पे कहाँ है, पश्चिमी घाट संबंधित नहीं है। तो पश्चिमी घाट के बात किया जाए तो नीलगिरी, अन्नामलाई, पालकोंडा और इलायची। तो यहाँ पर देखिएगा भारत के पश्चिम में यहाँ पर एक माउंटेन रेंज है, ये ऐसे, ये भारत, भारत में यहाँ पर पश्चिम में पर्वत श्रृंखला, ये इसको बोलते हैं हम आपका पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट में अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसी में एक पड़ती है नीलगिरी की पहाड़ी। इसी नीलगिरी पहाड़ियों में अगर नीचे आ जाइएगा तो यहाँ पर आपकी एक अन्नामलाई की पहाड़ी पड़ती है, ये नीलगिरी है, ये अन्नामलाई है, और इसी के सबसे नीचे यहाँ पर इलायची या कार्डमम की पहाड़ियाँ पड़ती हैं। ठीक है, तो ये तीनों के तीनों आपकी इन पश्चिमी घाट का हिस्सा है। वहीं पे पालकोंडा चले जाएं तो पालकोंडा क्या होते हैं, पूर्वी घाट का हिस्सा होती है। तो यहाँ पर क्या है, पश्चिमी घाट से कौन संबंधित नहीं होगा, आंसर क्या होगा आपका पालकोंडा, सी इसका क्या होगा, सही आंसर होगा। आगे देखते हैं महाबलेश्वर निम्नलिखित से किस राज्य में स्थित है। अभी मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में बताया हुआ था महाबलेश्वर के बारे में। महाबलेश्वर जो है वो किस राज्य में है, महाराष्ट्र राज्य में है। यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा, महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ कैसे हैं, महाराष्ट्र राज्य में। ठीक है, यहाँ पर होता है हमारे भारत के पश्चिम से आपकी दो नदियाँ निकलती हैं, पश्चिमी घाट से दो मेजर, एक गोदावरी होती है, कृष्णा होती है। जो महाबलेश्वर की पहाड़ियाँ होती हैं वो किसकी उत्पत्ति का स्थान है, ये कृष्णा नदी की उत्पत्ति का स्थान है। और कृष्णा नदी की बात करते हैं, ये साउथ इंडिया की सेकेंड लार्जेस्ट है। ठीक है, ये कहाँ की, साउथ इंडिया की सेकेंड लार्जेस्ट है। अगर पूछें ये भारत की, इंडिया की, तो ये इंडिया की आपकी थर्ड लार्जेस्ट रिवर है। पहले पर आपकी कौन सी होती है, गंगा होती है। सेकंड पर आपकी होती है गोदावरी होती है, और थर्ड पे कौन होती है, कृष्णा होती है। याद रखिएगा ये तीन आपकी सबसे बड़ी नदियां हैं। गंगा जो 2525 किलोमीटर की है, गोदावरी जो लगभग चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर की है, और कृष्णा जो लगभग कितने की है, 1400 किलोमीटर की। तो थर्ड लार्जेस्ट हो जाएगी। और साउथ इंडिया की कैसी होगी, सेकंड लार्जेस्ट कौन सी होगी आपकी, कृष्णा नदी, जो निकलती है कहाँ से, महाबलेश्वर की पहाड़ियों से, महाराष्ट्र से। आगे देखते हैं वारभूल दर्रा। ठीक है, तो वारभूल ना करके हम इसको हम लोग आपका क्या कर सकते हैं, बाड़ा लाचा कर लीजिएगा। ठीक है, पीर पंजाल, शिवालिक, काराकोरम। ठीक है, पीर पंजाल, शिवालिक, हाँ यहाँ पे हम लोग उसको अगर बाड़ा लाचा कर लें तो फिर भी सही होगा, वो ज़्यादा सही रहेगा। क्वेश्चन को ये ऐसा मिस्टेक है। ठीक है, बाड़ा लाचा दर्रा की अगर हम लोग बात करते हैं तो बाड़ा लाचा दर्रा जो होता है वो हमारा आपका कहाँ पड़ता है, शिवालिक रेंज में पड़ता है। देखो यहाँ पर क्या होता है, एक राज्य है कौन सा, हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश। इस हिमाचल प्रदेश के जो दर्रे हैं उनको हम लोग याद करने का ट्रिक देख लीजिएगा। ये होती है बाड़ा हिरोशिमा। इसकी ट्रिक क्या होगी? बड़ा हिरोशिमा। अगर बात करें किसकी? बड़ा हिरोशिमा की, तो यहाँ पे क्या है? बड़ा से होता है बाड़ा लाचा दर्रा। ही से आपको याद रखना है हिमाचल प्रदेश। रो से आपका एक दर्रा है जिसका नाम है रोहतांग, और सी से दर्रा है आपका कौन सा? सिपकी ला। और माँ से ऐसा कोई भी दर्रा आपका नहीं है। ये तीन दर्रे जो फेमस है कहाँ के? हिमाचल प्रदेश के, बाड़ा लाचा, रोहतांग और शिपकी ला। बाकी एक और होता है हमारा आपका कौन सा, केलोंग वगैरह भी है, लेकिन वो एग्जाम में पूछे नहीं जाते हैं। आगे देखिएगा चंडीगढ़ किस पहाड़ियों के नीचे स्थित है? चंडीगढ़ शिमला पहाड़ियों के नीचे, शिवालिक पहाड़ियों के नीचे या मौली पहाड़ियों के नीचे? ठीक है, चंडीगढ़ जो है वो आपका बहुत फेमस आपका प्लेस है और ये आपका शिमला पहाड़ियों के नीचे आपका पड़ता है कौन सा? ये चंडीगढ़। ठीक, ये कैपिटल है आपकी दो ज्वाइंट स्टेट की और एक यूनियन टेरिटरी भी है। अगला है भारत की दक्षिणतम पर्वतमाला है। अगर भारत के दक्षिण में सबसे पूछें कौन सी होगी यहाँ पर, तो नीलगिरी, अन्नामलाई, नल्लामलाई और कार्डमम। अभी हम लोगों ने पिछले को एक क्वेश्चन में ही I think इस ऐसे किसी क्वेश्चन को डिस्कस किया हुआ है। ये नीलगिरी, ये अन्नामलाई, ये कार्डमम, मतलब सबसे दक्षिण में हमको कौन सी मिल रही है? कार्डमम मिल रही है। तो यहाँ पर हमारा आपका क्या होगा आंसर? साहब की दक्षिणतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? कार्डमम, या इन्हीं को हम लोग बोलते हैं इलायची की पहाड़ियाँ। ये केरल में पाई जाती हैं और किसके लिए? ये अपने मेनली जो गरम मसाले होते हैं, इन गरम मसालों के उत्पादन के लिए, स्पाइसेस के लिए फेमस होती हैं। केरल को बोलते हैं मसालों का बगीचा। केरल को क्या बोलते हैं? मसालों का बगीचा। तो वहाँ पर ये आपके इसके काम करती हैं। आगे देखा जाए भारत की प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? अगर मतलब पूछे भारत का सबसे प्राचीनतम पर्वत, सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला, तो भारत में सबसे पहले बनने वाली पहाड़ियाँ कौन सी थी? अरावली की पहाड़ियाँ। ये अरावली भारत की ही नहीं, ये विश्व की सबसे प्राचीन पहाड़ियों में से एक है। ऐसा नहीं कि केवल अरावली ही विश्व में, भारत के साथ साथ में विश्व की सबसे प्राचीनतम पहाड़ियों में से कौन सी होगी आपका? अरावली होगी। ठीक है, अरावली राजस्थान में है और वर्तमान में एक ये अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण है। अवशिष्ट मतलब जो आपका रिमेनिंग फॉर्म में बचे हुए हैं, समय के साथ में खत्म होते जा रहे हैं। अगर इनकी बात करें, इनकी हाईएस्ट पीक की, कि इनकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, वो कौन सी होती है? गुरु शिखर। ठीक है, अरावली पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी कौन सी होती है? गुरु शिखर होती है और इसकी हाइट लगभग होती है 1722 मीटर। तो यहाँ पर अरावली पहाड़ियाँ विश्व के सबसे प्राचीनतम पर्वत होंगे। ठीक है, आगे देखते हैं भारत का कौन सा प्राचीन पठारी भाग सबसे ऊंचा उठा है। अगर कौन सा प्राचीन पठारी भाग सबसे ऊंचा उठा हुआ है तो शिलांग का पठार, लावा का पठार, मैसूर का पठार या पश्चिमी घाट की दक्षिण की पहाड़ियाँ। ठीक है, ये प्राचीन पठारी भाग मतलब जो पेनिनसुलर प्लेटू का इलाका था उसमें से कौन सा इलाका जो है सबसे ज़्यादा ऊपर उठा हुआ है। तो यहाँ पर क्या है आपका शिलांग का पठार, अभी मैंने बताया आपको ईस्ट में पड़ता है मेघालय में। लावा का पठार यानी जो महाराष्ट्र साइड का होगा, ठीक है, ये महाराष्ट्र एमपी के रीजन में फैला हुआ गुजरात साइड में।
और मैसूर का पठार दक्षिण भारत में और पश्चिमी घाट की दक्षिणवर्ती पहाड़ियाँ। अगर देखा जाए तो दक्षिणवर्ती जो पहाड़ियाँ होती हैं वो हमारे आपकी लगभग तीन तीन किलोमीटर ऊंची आपकी दो हज़ार छः सौ पचानवे मीटर तक ऊंची हमारी आपकी पहाड़ियाँ कहाँ पर दक्षिण भारत में पाई जाती हैं। तो ऐसे केस में क्या हुआ, बात का ये पठारी भाग है जो नीचे का दक्षिण भाग का होगा, वहाँ पे पश्चिमी घाट की दक्षिणवर्ती पहाड़ियाँ सबसे ऊंची पहाड़ियों का हिस्सा होती हैं। ठीक है, आगे देखा जाए पीर पंजाल श्रेणी पाई जाती है। अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था पीर पंजाल आपके किसका हिस्सा है, ट्रांस हिमालय का हिस्सा है। और ये पीर पंजाल श्रेणी कहाँ पाई जाती है, जम्मू कश्मीर राज्य में। ठीक है, पीर पंजाल श्रेणी कहाँ पर है, जम्मू कश्मीर राज्य में है। ये जम्मू कश्मीर राज्य, इनमें अगर हम रेंज की बात करते हैं, सबसे पहले ये काराकोरम, फिर ये लद्दाख, फिर ये जास्कर, और इसी में सबसे नीचे आपकी कौन सी, पीर पंजाल। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर और पीर पंजाल ये रेंज होती हैं। और इसी में से लद्दाख और जास्कर के बीच से होकर भारत में बहती है कौन सी नदी, सिंध नदी, इंडस रिवर बहती है। ठीक है, यहाँ पे पीर पंजाल श्रेणी कहाँ से होगी आपकी, किस राज्य से होगी, ये होगी आपकी जम्मू कश्मीर राज्य से होगी। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, जम्मू कश्मीर। आगे देखिएगा, धौलाधार पर्वत श्रेणी निम्नलिखित से किस राज्य में स्थित है। धौलाधार की बात करते हैं तो धौलाधार, ये धौलाधार पड़ती है कहाँ पर, हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, धौलाधार श्रेणी कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में है और ये मध्य हिमालय का भाग है धौलाधार श्रेणी। ठीक, तो इसका आंसर क्या होगा, हिमाचल प्रदेश। आगे देखिएगा, हिमालय का सर्वाधिक ऊंचा भाग विद्यमान है। हिमालय का सर्वाधिक, देखो ये यहाँ पे क्या क्या है, नदियों के आधार पर हिमालय को बांटा गया है। पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय और आपका असम हिमालय। हिमालय का ये यहाँ पे क्वेश्चन बड़ा अच्छा है। यहाँ पर एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था सिडनी बुर्राड। ठीक है, इनको नाम याद रखिएगा, पूछ लेते हैं कभी कभी। सिडनी बुर्राड, इन सिडनी बुर्राड ने क्या किया, हिमालय को नदियों के आधार पर विभाजित किया। तो ऐसे केस में जब हिमालय को नदियों के आधार पर विभाजित किया जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा कि ये जो आपका हिमालय होगा आपका अलग अलग रीजन्स में है। यहाँ पर क्या होता है, पंजाब हिमालय। अब देखिएगा पंजाब हिमालय ये दो तीन नदियों के बीच में होता है। पंजाब हिमालय जो होता है ये आपका सिंधु से लेकर सतलज, सिंधु और सतलज नदियों के बीच में कौन सा होता है, पंजाब हिमालय होता है। अगर बात करते हैं किसकी, कुमायूं हिमालय की। कुमायूं हिमालय जो होता है ये उत्तराखंड की पहाड़ियों में आपका है। सतलज से लेकर आपका ये जाता है आपका काली नदी तक। काली नदी को ही हम लोग शारदा नदी के नाम से जानते हैं। नेपाल हिमालय की बात करते हैं, नेपाल हिमालय ये काली नदी से लेकर किसके बीच में होता है, ये तीस्ता नदी के बीच में होता है। अगर बात करते हैं किसकी, असम हिमालय की, तो असम हिमालय हमारा आपका तीस्ता से लेकर ब्रह्मपुत्र नदी के बीच में होता है। तो यहाँ पर इन पांच नदियों के बीच में हिमालय को नदियों के आधार पर चार भागों में बांटा गया है। सिंधु से सतलज का इलाका, सतलज से काली का, काली से तीस्ता का, तीस्ता से किसका? ब्रह्मपुत्र का। ये आपके अलग अलग जाने जाते हैं। और हिमालय का सबसे ऊंचा भाग अगर कोई पूछा जाए कौन सा होता है? नेपाल हिमालय, जो माउंट एवरेस्ट जैसी जो आपके विश्व की सबसे ऊंची चोटी है, कहाँ पर है हमारी आपकी? नेपाल में है। तो ऐसे केस में जो नेपाल हिमालय है वो हिमालय का क्या है? सबसे ऊंचा भाग है। कभी भी दिमाग में आए तो आप नेपाल हिमालय को क्या कीजिएगा, हमेशा बिना अनडाउटफुली हिमालय का सबसे ऊंचा भाग होगा। आगे देखिएगा, निम्न में से कौन सी सबसे नई पर्वत श्रेणी है? अगर नई पर्वत श्रेणियों की बात करें, अन्नामलाई, शिवालिक, अरावली और कौन सी विंध्याचल। यहाँ पे कौन कौन सी दी हुई है? अन्नामलाई, शिवालिक, अरावली और विंध्याचल। अगर यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर अगर एक छोटा सा तरीका हम लोग आज ट्रिक देख लेते हैं, ठीक है। ये मैंने ऑफलाइन बैचेस में पढ़ाई हुई अपनी कोचिंग में, बाकी आज यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर भी जो बच्चे पहली बार पढ़ेंगे वो सीखेंगे। विश्व में पर्वतों की उत्पत्ति का क्रम देखिएगा, जो विश्व के पर्वत हैं उन्हें आपके एज के अकॉर्डिंग, टाइम अकॉर्डिंग क्या किया गया, अलग अलग टाइम पीरियड में बांट दिया गया है। तो जो विश्व में पर्वत होंगे उनको उत्पत्ति के आधार पर हम लोग कैसे बांट सकते हैं, देखिए उसके लिए एक छोटी सी मैंने ट्रिक बनाई हुई है, आप सभी के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ पहली बार ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। यहाँ पे कौन सी होती है? चीकू हंसा, ठीक है। यहाँ पे कौन सी? चीकू हंसा। ये याद रखिएगा, बहुत अच्छी सी आसान सी ट्रिक है। चीकू से होता है आपका कौन सा? चर्नियन, फिर होता है कैलोडियन, फिर होता है हर्सीनियन, और लास्ट में एक आपका होता है आ से लेते हैं अल्पाइन, ठीक है। ये चार आपके भागों में विश्व के जितने भी पर्वत होते हैं उनको उत्पत्ति के आधार पर बांट कर रखा गया है। यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर पहली बार पढ़ रहे हैं और ये ट्रिक आज तक मैं लिख कर दे सकता हूँ, आपको कहीं भी नहीं पढ़ाई गई होगी किसी भी कोचिंग में, किसी भी संस्थान में, क्योंकि ये खुद से मैंने बनाई हुई है। तो आज आपके साथ मैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर पहली बार इस चीज़ को शेयर कर रहा हूँ, ऑफलाइन प्लेटफॉर्म पर कई बार बच्चों ने देखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, चीकू हंसा है, चर्नियन, कैलोडियन, हर्सिनियन और अल्पाइन। तो यहाँ पर जो सबसे पहले क्रम के पर्वत हैं वो कौन से हैं? चर्नियन। सेकंड नंबर पर बनने वाले आपके कैलोडियन, थर्ड पे बनने वाले आपके हर्सिनियन और फोर्थ पे बनने वाले आपके अल्पाइन। अल्पाइन क्या है? अगर पूछे चर्नियन विश्व के सबसे प्राचीन पर्वत किस श्रेणी के होंगे? चर्नियन मतलब विंध्याचल आपकी, सॉरी अरावली की पहाड़ियाँ, कैलोडियन पर आपकी आ जाती है विंध्याचल या सतपुड़ा की पहाड़ियाँ, हर्सिनियन पे पश्चिमी घाट और अल्पाइन यानी जो विश्व के सबसे नवीनतम पर्वत होते हैं, चाहे भारत में आपका हिमालय हो या हिमालय के अंदर कौन सी आपकी रेंज हो, शिवालिक की हो, ये विश्व की क्या है? नवीनतम पर्वत श्रेणी है। रॉकी एंडीज ये भी क्या है? विश्व के नवीनतम पर्वत हैं जो आपके अल्पाइन श्रेणी में बने हुए हैं। यहाँ पे क्या होगा हमारा आपका शिवालिक। तो इनके से कौन सी सबसे नई पर्वत श्रेणी है, कौन सी आपकी क्या होगा? शिवालिक होगा। ट्रिक लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल होगी एग्जाम के लिए। आगे देखते हैं भारत के दक्षिणी पर्वत का सब सर्वोच्च बिंदु। भारत के अगर दक्षिणी पर्वत के सर्वोच्च बिंदु कहें तो हमारे आपका किन पहाड़ियों में है? अभी मैंने बताया था आपको किसमें, अन्नामलाई पहाड़ियों में, अन्नामलाई पहाड़ियों में कौन सी आपकी अनाईमुड़ी की चोटी, ठीक है, ये आपके पर्वत की चोटी का नाम है, ये पीक है, ठीक है। पर्वत श्रेणी अगर पूछें तो अन्नामलाई की पहाड़ियां हैं, ये रेंज है, और उस रेंज में कोई एक पर्टिकुलर आपके पीक की बात कर रहे हैं, चोटी की, उसका नाम क्या है? अनाईमुड़ी। ये लगभग छब्बीस सौ पचानवे मीटर ऊंची आपकी क्या है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुड़ी। तो भारत के दक्षिण पठार का सर्वोच्च बिंदु कौन सा हो जाएगा आपका? अन्नामलाई पहाड़ियों में हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, धौलाधार तथा पीर पंजाल नामक पर्वत श्रेणियां, ठीक है, धौलाधार तथा पीर पंजाल, देखिएगा अभी हमने देखा था यहाँ पर क्या होता है, धौलाधार और पीर पंजाल ये हमारे आपकी किसका हिस्सा है। देखिए पीर पंजाल की अगर हम बात करते हैं तो पीर पंजाल मेनली आपका ट्रांस हिमालय में होगा और धौलाधार हमारा आपका महान हिमालय में होगा। कि इनको फिजिकली अगर देखा जाए आपका स्टेट वाइज कहाँ पे कैसे क्या पड़ती हैं, तो ये धौलाधार है या फिर पीर पंजाल की जो हमारी पहाड़ियाँ हैं, इनमें देखिएगा ये जो होती हैं किसका हिस्सा होंगी, यहाँ में आपके ये लघु हिमालय का हम सॉरी महान लघु ट्रांस तटीय, तटीय ना करके इसको हम आपका क्या मान सकते हैं, आपका निचला भाग मान सकते हैं शिवालिक का, ठीक है। यहाँ पे इसको शिवालिक तटीय समुद्र में कहाँ, समुद्र के किनारे कहाँ हिमालय होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन के अगर ऑप्शन को देखा जाए तो ऑप्शन पर्टिकुलर फिट नहीं, क्योंकि दोनों अलग अलग श्रेणियाँ हैं, महान भी है, लघु भी है, ट्रांस भी है। धौलाधार को अगर देखा जाए तो ट्रांस का हिस्सा नहीं होगी, पीर पंजाल जो है ट्रांस का हिस्सा है। अगर हम यहाँ पर केवल इसको धौलाधार को इग्नोर करते हैं, पीर पंजाल को लेने किसका हिस्सा हो जाएगी, वो आपकी ट्रांस हिमालय का हिस्सा हो जाएगी। आगे देखिएगा, भाबर पेटी पाई जाती है हिमालयी घाट में, पश्चिमी घाट में, छोटा नागपुर पठार में, तटीय ओडिशा में। भाबर एक्चुअल में जो नॉर्दर्न प्लेन है, यानी उत्तर का जो विशाल मैदान है, इस उत्तर के मैदान को हम लोगों ने क्या किया है, चार मेन सेक्शन में बांट के रखा हुआ है। पहला होता है आपका कौन सा, भाबर। भाबर से लगी हुई बेल्ट होती है तराई की, तराई से लगी हुई आपके एक बहुत फैली हुई बेल्ट काप, और काप के बाद में लास्ट बेल्ट होती है कौन सी, डेल्टा की। तो यहाँ पर जो भाबर होता है ये आपके उत्तर के मैदान में होता है, ये हिमालय होगा और हिमालय से लगा हुआ जो क्षेत्र होगा वो किसका होता है, भाबर कहलाता है। भाबर के बाद फिर यहाँ तराई, यहाँ काप और यहाँ आगे ऐसे डेल्टा। तो यहाँ पर क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा हमारा आपका हिमालय। हिमालय के निचले भागों में क्या होगी, भाबर की पेटी पाई जाएगी। अगला देखें, स्वतंत्रता के पूर्व अंडमान तथा निकोबार द्वीप समूह को काला पानी के नाम से जाना जाता था। वर्तमान में किस स्थान को सफेद पानी के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन में अंटार्कटिका है, उत्तरी ध्रुवीय क्षेत्र, श्रीलंका और सियाचिन क्षेत्र। अगर बात किया जाए कि आपसे पूछा जा रहा है कि किस क्षेत्र को सफेद पानी के नाम से जाना जा रहा है, मेरी बात समझ लीजिएगा। यहाँ पर क्या है कि ये जो सियाचिन आपका ग्लेशियर है, इसको याद कर लीजिएगा, सियाचिन ग्लेशियर, इसको क्या बुलाया जाता है, सफेद पानी। उत्तरी ध्रुव और दक्षिण ध्रुव यानी आर्कटिक और अंटार्कटिक रीजन के बाद में यदि हम बात करें तो जो हिमालय का पूरा रीजन है यह विश्व में तीसरा ऐसा स्थान है जहाँ पर सबसे ज़्यादा बर्फ़ पाई जाती है। बर्फ़ पाए जाने का रीज़न यही होता है कि यहाँ पर ऊंचाई ज़्यादा होने की वजह से तापमान कम होता है। लेकिन यहाँ पे जो सियाचिन है, ये सियाचिन की बात करते हैं तो सियाचिन जो है इसके लिए दो बातें बनती हैं। ये भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर है। यहाँ पे पहली बात क्या है, ये आपका सबसे बड़ा क्या है आपका ग्लेशियर, कौन सा? सियाचिन ग्लेशियर, पहली बात। दूसरी बात अगर बात करते हैं किसकी हम लोग सियाचिन की, तो ये आपका विश्व का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र है, हाईएस्ट बैटल फील्ड, ठीक है, ऑन प्लेनेट कौन सा होता है? सियाचिन ग्लेशियर, जिसमें पाकिस्तान ने आक्रमण करने की कोशिश की थी तो भारत सरकार ने ऑपरेशन मेघदूत चलाया था और इस ऑपरेशन मेघदूत में क्या किया था, पाकिस्तान को हम लोगों ने हराया था। तो ये आपका सियाचिन को याद रखिएगा, सियाचिन जो है हमारा विश्व का सबसे ऊंचा युद्ध क्षेत्र, जिसको हम लोग किसके नाम से जानते हैं, सफेद पानी के नाम से जानते हैं। आगे देखा जाए, किस भारतीय राज्य का आंशिक भाग हिमालय पर्वत के उत्तर में स्थित है? आंशिक भाग मतलब कुछ भाग, ठीक है। अभी हम लोगों ने एक आपका मैप पढ़ा हुआ था और इस मैप में देखिएगा, ये देखिएगा, ये हमने यहाँ पर आपको क्या बताया था, ये ऐसे महान हिमालय है। महान हिमालय के उत्तर में कुछ आपका जो भाग स्थित है वो किस राज्य का पूछा जा रहा है, तो अभी आपने देखा कि मैप में किसका है, जम्मू कश्मीर का। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, जम्मू कश्मीर का। और ये जो भाग होगा, जो बाहर होगा हमारा आपका, वो कौन से हिमालय का होगा, वो आपका ट्रांस हिमालय का होगा, मतलब जो हिमालय से पहले से बना हुआ। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है जोजिला दर्रा निम्नलिखित से किसको जोड़ता है? जोजिला, अभी हम लोगों ने पढ़ा था जोजिला जो पास होता है कहाँ पर, जम्मू कश्मीर में। शॉर्टकट भी या ट्रैक भी मैंने आपको बताई थी, जो बाबू का पीर। तो यहाँ पर जो जोजिला दर्रा है वो किसको जोड़ता है, तो यहाँ पर आप देखिएगा, याद करने का और अच्छा तरीका, ये कौन सा दर्रा है, जोजिला। जा से होता है जोजिला और जा से होती है कौन सी रेंज, जास्कर। ठीक है, अभी हम लोगों ने ट्रांस हिमालयन रेंज पढ़ी थी कौन सी, जास्कर। मैपिंग में भी देखी थी। तो अगर हम जम्मू कश्मीर के इस स्ट्रक्चर को ऐसे देखें तो यहाँ पर हमारे आपकी कौन सी रेंज है, ये आपकी जो जास्कर रेंज है, इस जास्कर रेंज में यहाँ पर कौन सा दर्रा है, जम्मू कश्मीर आपका जोजिला पास। इधर आपका जम्मू कश्मीर का रीजन पड़ता है और इधर आपका लद्दाख का रीजन पड़ता है। मेनली मतलब ये क्या करेगा, जम्मू कश्मीर को जोड़ेगा किससे, लेह लद्दाख से। कौन सा दर्रा है, जोजिला पास। तो ये कश्मीर से तिब्बत को नहीं जोड़ेगा, नेपाल से तिब्बत को नहीं जोड़ेगा, लेह और श्रीनगर और लेह और कारगिल है। यहाँ पे किसको जोड़ता है, लेह और श्रीनगर को जोड़ता है। कौन सा दर्रा आपका, जोजिला पास। आगे देखते हैं, भारत का कौन सा भू आकृतिक विभाग प्राचीनतम है, मतलब कौन सा ऐसा भाग है भारत का जो आपका फिजिकल स्ट्रक्चर जो सबसे पुराना है। हमको पता है कि हम भारत ये यूरेशियन प्लेट जो थी इससे क्या, इसमें आके जुड़े हैं, किससे, अफ्रीकन प्लेट से टूटकर इंडियन प्लेट के रूप में। तो यहाँ पर जो इंडियन प्लेट का हिस्सा है, मतलब निचला प्रायद्वीपीय भारत का भाग है, वो भारत का क्या है, सबसे प्राचीन भाग है पेनिनसुलर प्लेटू। ठीक है, तो यहाँ की नदियाँ इसीलिए क्या है, ज़्यादा पुरानी है किसकी अपेक्षा, हिमालयी नदियों की अपेक्षा। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा, सी होगा, सबसे प्राचीन भाग है। केटू या गॉडविन ऑस्टिन किस पर्वत श्रृंखला की चोटी है? अगर केटू या गॉडविन ऑस्टिन की बात करते हैं ये अभी के समय कहाँ पड़ती है? पीओके में पड़ती है। कहाँ पड़ती है? पीओके में पड़ती है। और ये वर्ल्ड की सेकंड हाईएस्ट, ठीक है, ये वर्ल्ड की कैसी है? Second highest after Mount Everest. Mount Everest आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर का है और जो केटू है ये आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर की ऊंची चोटी, ये विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो पीओके में पड़ती है। और हिस्सा किसका है? काराकोरम रेंज का। काराकोरम में हमें तीन चीज़ें देखनी होती हैं। एक देखना होता है केटू को देखना होता है, दूसरा हमको देखना होता है किसको, सियाचिन को देखना होता है, और तीसरा यहाँ पर होता ही एक आपका दर्रा पाया जाता है, इसको हम लोग आपका काराकोरम पास बोलते हैं। ये तीन चीज़ें कहाँ की हैं आपकी इस रेंज की। आगे देखिएगा, यहाँ पर पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट को जोड़ने वाली पहाड़ियाँ निम्न कौन सी हैं? पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के बीच में जो जोड़ने वाली पहाड़ियाँ, एक्चुअल में क्या होता है, जो हमारा आपका पेनिनसुला, आपका प्लेटू का भाग है या दक्षिणी प्रायद्वीपीय भारत की अगर हम लोग बात करते हैं, ये प्रायद्वीपीय भारत होता है। इस प्रायद्वीपीय भारत में क्या होता है, आपकी एक साइड आपकी ये पश्चिमी घाट की पहाड़ियाँ इधर से आके मिलती हैं, ऐसे इसमें पूर्वी घाट की पहाड़ियाँ, पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट की पहाड़ियाँ एक नॉट पे मिलती हैं, एक एक गांठ ऐसी संरचना आप मान लीजिएगा। और ये जो गांठ ऐसी संरचना होती है कौन सी होती है? नीलगिरी की पहाड़ियाँ। नीलगिरी की पहाड़ियों पर ही पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट एक दूसरे से मिलते हैं। और इसी में आपकी जो हाईएस्ट पीक होती है, सेकंड हाईएस्ट पीक दोद्दा बेट्टा। और ये नीलगिरी की हाईएस्ट तो है ही, लेकिन साउथ इंडिया की क्या है, सेकंड हाईएस्ट, लगभग छब्बीस सौ छत्तीस मीटर की। ठीक है, आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन से राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? देखो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अगर आपसे तटीय राज्यों की सीमा पूछी जाए तो अगर पूछे जाए भारत में सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा, तो सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा अगर कोस्टल आपका पूछते हैं तो आप आंख बंद करके किसको कराते हो जाकर? गुजरात को। भारत की सबसे लंबी तटीय रेखा किस राज्य की है? गुजरात की। लेकिन यहाँ पे गुजरात ऑप्शन में है ही नहीं। ठीक है, अगर पूछे सबसे लंबी के साथ में अगर आपसे पूछा जाए सबसे छोटी, तो सबसे छोटी कहाँ की होती है? सबसे छोटी होती है गोवा की होती है। तो यहाँ पर सबसे लंबी गुजरात की, सबसे छोटी गोवा की। ऑप्शन में ना गुजरात है ना गोवा है, तो यहाँ पर आपका क्या है, इन दिए गए ऑप्शन में से सबसे लंबी तटीय सीमा किसकी होती है? ये होती है किसकी? आंध्र प्रदेश की होती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये आज की क्लास हमारी, इसमें से हम लोगों ने तीस बहुत अच्छे हमसे कुछ क्वेश्चंस को देखे हैं, जिसमें हम लोगों ने आपके पहाड़ों से संबंधित क्वेश्चन देखे, पर्वतों से संबंधित क्वेश्चन देखे हैं। अगली क्लास हम लोग ऐसे ही किसी टॉपिक करने वाले हैं और जो इसकी प्रीवियस क्लास है उसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप प्ले लिस्ट में जाके देख लीजिएगा। बहुत अच्छे क्वेश्चन होने।